Hello everyone, I am Pramod shakya and welcome to my YouTube channel MECHLEARNINGPOINT। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Thermodynamics के क्वेश्चन नंबर 301 से 320 तक। So let's see question number 301। 301 में पूछा गया है isothermal bulk modulus of a substance is denoted by. तो आइसोथर्मल बल्क मॉडुलस को हम किसके द्वारा डिनोट करते हैं ये पूछा गया है। हम जानते हैं बल्क मॉडुलस क्या होता है। अगर हम प्रेशर और वॉल्यूम के टर्म में लिखते हैं तो K इक्वल टू होता है माइनस we into में del P over del V। तो ये हमारा बल्क मॉडुलस रहता है। अगर आइसोथर्मल बल्क मॉडुलस की बात करते हैं तो K इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पे minus V del P over del V at constant temperature. ठीक है, ये यहाँ पे क्या है कांस्टेंट टेम्परेचर पर। तो इस तरीके से ये बल्क मॉडुलस हो जाएगा हमारा आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए। ठीक है, अगर हम आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए अगर निकालते हैं पी बी इक्वल टू क्या होता है एम आर टी। ठीक है, P B equal to M R T होता है। तो आइसोथर्मल क्या है, कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस रहती है। तो यहाँ से पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे एम की जगह अगर एन आर टी रखते हैं तो ये क्या हो जाएगा एन आर टी अपॉन में भी। ठीक है, अगर इसको अपन भी के टर्म में डिफ्रेंशिएट करते हैं del V del over del V, तो ये क्या हो जाएगा del P over del V equal to हो जाएगा ये del over del V into में एन आर टी अपॉन में भी। तो ये हो जाएगा। अगर इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो यहाँ पे ये del P over del V की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे del P over del V equal to हो जाएगा यहाँ से एन आर टी, ये वन अपॉन भी है तो ये क्या हो जाएगा इसका डिफ्रेंशिएशन माइनस में वन अपॉन भी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा एन आर टी अपॉन में भी स्क्वायर। तो यहाँ पे del P over del V की वैल्यू क्या आ गई माइनस में एन आर टी अपॉन में भी स्क्वायर। तो यहाँ पे ये वैल्यू पुट करेंगे अपन तो ये क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा माइनस में भी, तो एक भी से भी कैंसिल हो जाएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यहाँ पे, तो ये हो गया एन आर टी अपॉन में भी। तो एन आर टी अपॉन में भी किसके बराबर था, पी के बराबर। पी इक्वल टू अपॉन हमारा क्या था एन आर टी अपॉन में भी था। तो यहाँ पे अपन के जो है बल्क मॉडुलस वो किसके बराबर आ जाता है, प्रेशर पी के बराबर आ जाता है। ठीक है, क्वेश्चन में जो पूछा गया है आइसोथर्मल बल्क मॉडुलस, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन के लिए, ऑप्शन नंबर ई माइनस में V del P over del T at constant temperature. ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है three zero two. Three zero two में पूछा गया है temperature of the order of minus one fifty degree Celsius can be accurately measured by. तो माइनस वन फिफ्टी डिग्री सेल्सियस तक का जो टेम्परेचर है वो अपन एक्यूरेटली किसके द्वारा मेजर कर सकते हैं? तो देखते हैं प्रेशर मेजरिंग डिवाइसेस। ये नेगेटिव टेम्परेचर मेजर करने के लिए बोल रहा है, तो देखते हैं हम। There are different devices that are used to measure different ranges of temperature. Different range of temperature को मेजर करने के लिए अलग अलग डिवाइस होती हैं। The device used to measure very low temperature is known as cryometer. जो अगर लो टेम्परेचर मेजर करना है तो उसके लिए हम किसका यूज करते हैं? क्रायोमीटर का यूज करते हैं। The study of material at very low temperature is known as cryogenics. अगर हम लो टेम्परेचर की स्टडी करते हैं तो लो टेम्परेचर की स्टडी को हम क्या कहते हैं? क्रायोजेनिक्स। ठीक है, the this study has many application in the field of food preservation. इस स्टडी का जो यूज किया जाता है वो किसके लिए किया जाता है? ज़्यादातर फूड प्रिजर्वेशन के लिए किया जाता है। इसकी सहायता से हम लॉट ऑफ फूड सेव कर सकते हैं वेस्ट होने से। तो यहाँ पे थर्मोकपल है, थर्मोकपल भी एक क्रायोमीटर होता है। तो इसका जो यूज करते हैं हम टेम्परेचर मेजर करने के लिए वो कहाँ तक यूज करते हैं? वन केल्विन तक। ठीक है, थर्मोकपल का यूज किया जाता है वन केल्विन टेम्परेचर तक मेजर करने के लिए। एक होता है रेजिस्टेंस थर्मोमीटर, इसका यूज किया जाता है zero point zero one kelvin तक टेम्परेचर मेजर करने के लिए। एक होता है मैग्नेटिक थर्मोमीटर, इसका यूज करते हैं हम zero point zero zero one kelvin temperature तक। ठीक है, ये तीनों हमारे क्या है? क्रायोमीटर्स होते हैं, इनका हम लो टेम्परेचर को मेजर करने के लिए यूज करते हैं। तो इसकी जो लिस्ट है वो देख लेते हैं हम अलग अलग टाइप से। तो यहाँ पे देखिए ये टेबल बनी हुई है हमारी, यहाँ पे ये प्रेशर थर्मोमीटर और ये थर्मोकपल हो गए और ये रेजिस्टेंस थर्मोमीटर। तो यहाँ पे जो प्रेशर थर्मोमीटर है वो तीन प्रकार के होते हैं, वेपर प्रेशर और ये लिक्विड फील्ड और ये गैस फील्ड। ठीक है, इनमें भी हमारा जो टेम्परेचर है ये देखिए यहाँ पे ये क्या है, नेगेटिव टेम्परेचर मेजर किए जाते हैं। और यहाँ पे जो थर्मोकपल्स हैं, थर्मोकपल के द्वारा भी हम नेगेटिव टेम्परेचर मेजर करते हैं। और दूसरा है रेजिस्टेंस, इसके द्वारा भी नेगेटिव टेम्परेचर मेजर किया जाता है। ठीक है, तो अब इसके अंदर देखते हैं जो थर्मोकपल है, थर्मोकपल के अंदर हम वन नाइन्टी सिक्स ये minus two fifty, minus one eighty four degree Celsius. तो इसमें क्या है, ये अलग अलग यूज किए जा रहे हैं, आयरन कंस्टेंट, ये कॉपर कंस्टेंट और ये क्रोमियम, एल्यूमिनियम, प्लेटिनम, ये इस प्रकार से अलग अलग थर्मोकपल यूज किए जाते हैं, तब हम अलग अलग टेम्परेचर मेजर करते हैं। तो अब इसमें जो प्रेशर थर्मोमीटर है, प्रेशर थर्मोमीटर के बारे में देख लेते हैं। प्रेशर थर्मोमीटर क्या होता है?
In pressure thermometer liquid, gas and vapour can all use. तीनों का हम यूज कर सकते हैं, लिक्विड का, गैस का और वेपर का। जो प्रिंसिपल है जिस पर वर्क करते हैं वो बहुत सिंपल होता है। The fluid is confined in the close system. Fluid को हम एक क्लोज सिस्टम के अंदर रखते हैं। इस केस में जो प्रेशर है, प्रेशर टेम्परेचर का फंक्शन होता है। In this case the pressure is a function of temperature. Pressure हमारा टेम्परेचर का फंक्शन होता है। So that when the fluid is heated the pressure will rise. जब हम फ्लूइड को हीट करते हैं तो प्रेशर हमारा क्या करता है, राइज होता है, इंक्रीज होता है। And the temperature can be indicated by Bourdon type pressure gauge. तो जो टेम्परेचर है वो किसके ऊपर इंडिकेट होता है, जो बर्डन टाइप प्रेशर गेज लगा रहता है उसके ऊपर मेजर होता है। In general the thermometer consist of a bulb. Thermometer में एक बल्ब होता है which contains bulk of fluid, जिसके अंदर बल्क ऑफ फ्लूइड प्रेजेंट रहता है। The bulb is placed in the region whose temperature is required. जिसका टेम्परेचर हमें रिक्वायर है उसमें उस बल्ब को हम प्लेस करते हैं। A capillary tube connect the bulb to the Bourdon tube. तो यहाँ पे जो कैपिलरी है, कैपिलरी का यूज करते हैं बल्ब को और बर्डन ट्यूब दोनों को कनेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे वेपर में अगर देखते हैं हम, यहाँ पे ये हमारा क्या है, वेपर प्रेशर थर्मोमीटर है। तो वेपर प्रेशर थर्मोमीटर में यहाँ पे ये हमारा एक बल्ब है, बल्ब को हम जहाँ टेम्परेचर रिक्वायर है वहाँ पे अपन प्लेस करते हैं इसको। तो ये लिक्विड है, लिक्विड के अंदर अगर हीट अपन देते हैं यहाँ पे तो ये क्या होगा, यहाँ पे वेपर में कन्वर्ट होता है। और ये वेपर के द्वारा जो प्रेशर है, वेपर प्रेशर है, वो क्या करेगा, इंक्रीज होता है। वेपर प्रेशर इंक्रीज होता है, जो कैपिलरी ट्यूब के द्वारा यहाँ का जो प्रेशर है वो कहाँ पे इंडिकेट होता है, यहाँ इस बर्डन स्प्रिंग के ऊपर, बर्डन ट्यूब के ऊपर, ठीक है। इस प्रकार से इसके अंदर प्रेशर मेजर किया जाता है। अगर लिक्विड फील्ड थर्मोमीटर की बात करते हैं तो लिक्विड फील्ड में क्या होता है, ये कम्प्लीटली लिक्विड से फिल किया जाता है। और यहाँ पे लिक्विड का जो एक्सपेंशन है, यहाँ पे जैसे ही हम हीट देते हैं तो लिक्विड हमारा क्या करेगा, एक्सपेंड होने लगता है। एक्सपेंड होने से क्या है, यहाँ जो इंडिकेशन है, जो पॉइंटर है, इसका पॉइंटर के ऊपर जो डायल रहता है, डायल के ऊपर इसकी जो रीडिंग है वो शो होने लगती है। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा तो ये जो फ्लूइड है वो हमारा एक्सपेंड करेगा। एक्सपेंड करने से जो इसका डायल है, डायल का जो इंडिकेटर है वो हमारा इसके प्रेशर और टेम्परेचर को शो करता रहेगा। तो ये लिक्विड फील्ड रहता है। लिक्विड फील्ड में जो टेम्परेचर हम मेजर करते हैं अप टू 650 डिग्री सेल्सियस तक, 650 डिग्री सेल्सियस तक हम टेम्परेचर को मेजर कर सकते हैं। किसके द्वारा, लिक्विड फील्ड थर्मोमीटर के द्वारा, ठीक है। यहाँ पे ये लिक्विड फील्ड है। गैस फील्ड थर्मोमीटर में भी क्या होता है, इसी प्रकार से अरेंजमेंट रहता है, बस उसमें हम क्या यूज करते हैं, गैस यूज करते हैं। जो गैस यूज की जाती है वो हमारी नाइट्रोजन होती है और दूसरी हीलियम होती है। ये दोनों गैसेज हमारी कैसी होती हैं, केमिकली इनर्ट रहती हैं और इनका जो कॉफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है वो ज़्यादा होता है और स्पेसिफिक हीट क्या होती है, कम होती है। ठीक है, स्पेसिफिक हीट को कम रखते हैं और कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन उसको ज़्यादा रखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बस एक डिफरेंस होता है, जो बल्ब यूज करते हैं, ये जो बल्ब यूज किया जाता है much larger than liquid filled. Liquid filled में जो अपन बल्ब यूज कर रहे थे उसके साइज़ के कंपैरिजन में गैस फील्ड थर्मोमीटर में जो साइज़ होता है बल्ब का वो बड़ा होता है, क्योंकि गैस हमारी क्या होती है, ज़्यादा एक्सपेंड करती है, एक्सपेंड करने के लिए उसको एरिया ज़्यादा चाहिए होता है, तो इसलिए इसके अंदर जो बल्ब यूज किया जाता है वो ज़्यादा बड़े साइज़ का यूज़ किया जाता है। इसके अंदर जो टेम्परेचर मेजर किया जाता है वो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नेगेटिव टेम्परेचर पर मेजर करते हैं, minus two sixty nine degree Celsius तक रहता है। तो माइनस वन फिफ्टी डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर को मेजर करने के लिए हम ज़्यादातर एक्यूरेटली मेजर करना है तो गैस थर्मोमीटर का यूज करेंगे, और यहाँ पे गैस यूज करेंगे, ठीक है, नाइट्रोजन और हीलियम, तो ये गैस थर्मोमीटर का ज़्यादातर यूज किया जाता है इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 303, when two gases suddenly mixed up with each other then resultant entropy of the system will. तो रिजल्टेंट एंट्रोपी क्या होगी, अगर दो गैसेज को हम सडनली मिक्स करते हैं तो उनकी जो एंट्रोपी है, रिजल्टेंट एंट्रोपी, वो क्या होगी। ठीक है, तो देखते हैं हम, we know that from the Clausius inequality. Clausius inequality से हम जानते हैं cyclic integral of del Q by T क्या होता है, लेस देन इक्वल टू जीरो। ठीक है, अगर हम रिवर्सिबल साइकिल की बात करते हैं, यहाँ पे ये इस तरीके से दिया है, ठीक है, हायर टेम्परेचर हो गया, लोअर टेम्परेचर हो गया, और यहाँ से हम हीट को रिसीव कर रहे हैं और यहाँ वर्क में कन्वर्ट करके जो हीट है वो रिजेक्ट हो रही है हमारी। ठीक है, तो रिवर्सिबल साइकिल के जो साइक्लिक इंटीग्रल है del Q by T equal to किसके बराबर होता है, हो जाएगा ये जो यहाँ से हाई टेम्परेचर से हीट रिसीव हो रही है क्यू एच अपॉन में टी एच माइनस में क्यू एल अपॉन में टी एल। ठीक है, इफ रिवर्सिबल है साइकिल तो इसमें क्या होगा, जो हीट है ये दोनों बराबर हो जाएंगी, क्योंकि रिवर्सिबल साइकिल के लिए ये क्या होता है, जीरो होता है, cyclic integral of del Q by T equal to zero होता है, तो यहाँ से ये क्यू एच अपॉन में टी एच इक्वल टू आ जाएगा क्यू एल अपॉन में टी एल। ठीक है, तो साइक्लिक इंटीग्रल जीरो रहता है, तो यहाँ से ये डेल क्यू बाई टी किसके बराबर होता है, डी एस के, तो यहाँ से क्या निकलता है हमारा D S equal to zero. ठीक है, तो चेंज इन एंट्रोपी है रिवर्सिबल साइकिल के लिए वो क्या होती है, जीरो होती है अगर साइक्लिक इंटीग्रल है तो। ठीक है, अब कोई सिस्टम जो रिवर्सिबल होता है, रिवर्सिबल कब होता है, अगर उसके अंदर फ्रिक्शन हमारा क्या हो, जीरो हो, फ्रिक्शन नेग्लिजिबल हो और हीट लॉसेज क्या है, जीरो हो, हीट लॉसेज नहीं हो रहे हों उसके अंदर, तो हम उस सिस्टम को क्या कहते हैं, रिवर्सिबल। तो सिस्टम रिवर्सिबल कब कहा जाएगा, जब वो इंटरनली और एक्सटर्नली दोनों प्रकार से रिवर्सिबल हो। A process is reversible only when it is both internally as well as externally reversible. ठीक है, तो इसके लिए जो एंट्रोपी है, एंट्रोपी क्या होती है, D S equal to del Q by T प्लस में डी एस जनरेशन, ठीक है, डेल एस जनरेशन। तो यहाँ पे ये जो एंट्रोपी है वो कितनी जनरेट हो रही है इसमें, वो प्लस हो जाती है, ठीक है। और ये क्या है, हमारी एंट्रोपी है। तो चेंज इन एंट्रोपी हमारी क्या आ जाती है, ये किसी भी साइकिल के, ये रिवर्सिबल हो या इरिवर्सिबल, दोनों के लिए हम यहाँ से इस प्रकार से लिखते हैं एंट्रोपी को। तो अगर अपन यूनिवर्स की बात करते हैं तो यूनिवर्स के लिए जो एंट्रोपी है, entropy change of universe, universe हमारा क्या है, एक आइसोलेटेड सिस्टम होता है। आइसोलेटेड सिस्टम में अगर हम इस तरीके से लेते हैं, ये हमारा एक सिस्टम हो गया, ठीक है, जिसका मास एम वन है, ये हमारा सिस्टम हो गया, इसका मास एम टू है। तो यहाँ पे दो सिस्टम है, दो गैसेज हैं, यहाँ पे गैस वन हो गई, ये फर्स्ट हो गई और ये सेकंड हो गई, ठीक है। दो गैसेज हैं, दो गैसेज में ये हमारा जो सिस्टम है वो, ये जो पूरा सिस्टम है वो एक आइसोलेटेड सिस्टम की तरह वर्क करेगा। यहाँ पे ये क्या हो गया, ये जो सिस्टम है फर्स्ट सिस्टम सेकंड सिस्टम के लिए सराउंडिंग का काम करेगा, और जो सेकंड है इसको अगर सिस्टम लेते हैं तो ये हमारा इसके लिए सराउंडिंग का काम करेगा, ठीक है। तो और ये जो टोटल है इसको हम एक पूरा सिस्टम मानते हैं, तो ये क्या हो गया, एक आइसोलेटेड सिस्टम होगा। इसमें क्या हो रहा है, यहाँ से एनर्जी ट्रांसफ़र हो रहा है, यहाँ से इसकी ओर ट्रांसफ़र हो रही है एनर्जी, और यहाँ से इसकी ओर एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है, ठीक है। केवल क्या हो रहा है, इंटरनली एनर्जी इंटरेक्शन हो सकता है। आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है, एक ऐसा सिस्टम जिसके अंदर बाहर से कोई एनर्जी ना तो ट्रांसफ़र हो सकती है और ना ही एनर्जी बाहर आ सकती है। केवल क्या हो सकता है, अंदर इंटरनल इंटरेक्शन हो सकता है, अंदर ही उसके अंदर सिस्टम के अंदर जो इंटरेक्शन है वो हो सकता है। तो यहाँ पे जो एंट्रोपी है, एंट्रोपी क्या होगी, D S equal to del Q by T equal to D S generation, ठीक है। तो यहाँ पे जो एंट्रोपी है वो क्या होगी, जीरो होगी, क्योंकि यहाँ पे सिस्टम के अंदर से न तो हीट एंटर कर रही है ना ही सिस्टम से बाहर हीट आ रही है। केवल अंदर जो आइसोलेटेड सिस्टम माना है हमने उसको, तो उसके अंदर ही हीट इंटरेक्शन हो रहा है। तो यहाँ से हीट हमारी जीरो हो गई, ठीक है। तो ये टर्म हमारी क्या होगी, जीरो हो गई। यहाँ से डी एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, डी एस जनरेशन, ये डेल एस जनरेशन हो जाएगा। तो डेल एस जनरेशन क्या होगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। यहाँ पे डी एस है, ठीक है। तो चेंज इन एंट्रोपी यहाँ पे डेल एस जनरेशन है, और डेल एस जनरेशन हमेशा जीरो से ज़्यादा होगा, जो भी एंट्रोपी जनरेट हो रही है वो हमेशा जीरो से ज़्यादा होगी, ठीक है। यहाँ पे D S of universe, universe की जो एंट्रोपी होगी वो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो रहेगी। तो यहाँ पे जो डी एस होता है, डी एस क्या होता है, change in entropy, entropy of change in entropy of the system plus में change in entropy of the surrounding. तो सेकेंड लॉ ऑफ Thermodynamics क्या कहता है, According to second law of thermodynamics all the processes in the universe are possible for which the change in entropy in universe is greater than or equal to zero. ds is greater than or equal to zero मतलब क्या है इसका, entropy of the universe can increase और constant but can never decrease. तो यूनिवर्स की जो एंट्रोपी है वो केवल इंक्रीज कर सकती है या फिर कांस्टेंट रह सकती है, कभी डिक्रीज नहीं करती है। ठीक है, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन के अंदर क्या कह रहा है, ये दो गैसेज हैं, दोनों गैसेज हमारी आपस में इंटरमिक्स हो रही हैं सडनली। ठीक है, अगर हम इसको एक आइसोलेटेड सिस्टम मान लेते हैं और इसके अंदर दोनों गैसेज हैं, दोनों गैसेज का इंटरनली इंटरेक्शन हो रहा है, तो यहाँ पे ये जो सिस्टम है वो आइसोलेटेड सिस्टम का काम करेगा। तो यहाँ पे जो एंट्रोपी है आइसोलेटेड सिस्टम की या यूनिवर्स की, वो हमेशा क्या करती है, इंक्रीज करती है। ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इंक्रीजेज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, if hot water and cold water are mixed then entropy of the system. ऐसी प्रकार से ये हॉट वाटर हो गया, ठीक है, और इसके अंदर कोल्ड वाटर हो गया। ये दोनों क्या हो रहे हैं, एक दूसरे के साथ मिक्स कर रहे हैं सडनली। जब मिक्स करेंगे तो ये हमारा एक सिस्टम बन गया। ठीक है, तो दोनों क्या हो रहे हैं, इंटरनली मिक्स कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो एंट्रोपी है, एंट्रोपी क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। तो इसलिए इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, इंक्रीजेज। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 305। इसमें पूछा गया है when a process undergoes a complete cycle then the change of entropy will be. तो अगर कोई साइक्लिक प्रोसेस हो रही है तो del Q by T equal to किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर। तो ये किसके बराबर हो जाएगा, जीरो वैल्यू। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा इसके लिए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 306। इसमें पूछा गया है if air is compressed adiabatically from atmospheric condition in a cylinder having compression ratio of 6 then pressure at the end of compression shall be. तो कंप्रेशन के एंड में हमें प्रेशर निकालना है, तो देखते हैं ये एडियाबैटिक प्रोसेस में क्या होता है, P V to the power gamma equal to constant होता है। तो यहाँ से अपन देखते हैं पी वन वी वन एक to the power gamma equal to P two V to the power gamma. ठीक है, तो यहाँ प्रेशर और वॉल्यूम में जो रिलेशन आता है वो क्या आता है, पी वन अपॉन में पी टू इक्वल टू आएगा वी टू अपॉन में V one to the power gamma. ठीक है, यहाँ पे एयर के लिए जो गामा की वैल्यू है वो कितनी होती है, 1.4 होती है। प्रेशर पी वन की जो वैल्यू है वो दी गई है, एटमॉस्फेरिक कंडीशन मतलब 1 बार दी गई है। हमें पी टू फाइंड आउट करना है, तो कंप्रेशन रेशियो क्या होता है, वी वन अपॉन में वी टू, जिसकी वैल्यू दी गई है 6। ठीक है, तो यहाँ पे अपन अगर इसको P two upon P one लिखें तो P two upon P one equal to आ जाएगा वी वन अपॉन में V two to power gamma. इसको अपन कैलकुलेट करते हैं, P two upon one equal to six to the power one point four. तो ये जो कैलकुलेट करेंगे तो पी टू की जो वैल्यू है वो कितनी आती है, ट्वेल्व पॉइंट टू एट बार। ठीक है, तो यहाँ पे जो प्रेशर है, प्रेशर कितना आ रहा है, सिक्स एटमॉस्फेरिक से ज़्यादा आ रहा है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखते हैं। इसका आंसर हो जाएगा more than six atmospheric pressure. तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री जीरो सेवन, इसमें पूछा गया है a process which undergoes energy loss due to friction is called. अगर कोई प्रोसेस जिसके अंदर फ्रिक्शन के कारण एनर्जी लॉस हो रहा है तो वो जो प्रोसेस होगी वो कौन सी होगी, हमारी इरिवर्सिबल प्रोसेस होगी। ठीक है, नेक्स्ट है थ्री जीरो एट, इसमें पूछा गया है which of the following is extensive property. तो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी कौन सी होती हैं, जो मास पर डिपेंड करती हैं, विच डिपेंड्स ऑन मास। ठीक है, तो यहाँ पे एंट्रोपी क्या है, एंट्रोपी मास पर डिपेंड करती है, तो ये भी हमारी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। इंटरनल एनर्जी ये भी मास पर डिपेंड करती है, तो ये भी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। नेक्स्ट है काइनेटिक एनर्जी, ये भी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है क्योंकि ये भी हमारी क्या होती है, मास पर डिपेंड करती है, M V square by two. ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी एम जी एच, ये भी मास पर डिपेंड करती है। तो ये सारी जो हैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी हैं, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री जीरो नाइन, इसमें पूछा गया which of the following is not an extensive property. तो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी हमारी मास पर डिपेंड करती है, तो ये मास पर डिपेंड करती है। एंथैल्पी भी मास पर डिपेंड करती है, ये क्या होती है, H equal to U plus में पी भी वॉल्यूम मास पर डिपेंड करता है। ठीक है, इंटरनल एनर्जी भी मास पर डिपेंड करती है, तो एंथैल्पी भी हमारी मास पर डिपेंड करती है। ठीक है, इंटरनल एनर्जी भी मास पर डिपेंड करती है और पोटेंशियल एनर्जी ये भी मास पर डिपेंड करती है, केवल डेंसिटी है जो मास पर डिपेंड नहीं करती है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई। नेक्स्ट है the cyclic integral of del Q minus del W for a process is equal to. तो साइक्लिक इंटीग्रल के लिए del Q minus del W किसके बराबर होगा, ठीक है, ये पूछा गया है। तो फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics से हम जानते हैं for a close system undergoing a cycle net heat transfer is equal to the net work transfer. अगर साइक्लिक प्रोसेस में अपन इस तरीके से लिखते हैं del Q equal to cyclic integral of del W, तो ये बराबर है, तो ये साइक्लिक इंटीग्रल हो रहा है। अगर हम डेल डब्ल्यू को इधर लेके आते हैं तो ये क्या हो जाएगा, डेल क्यू माइनस में डेल डब्ल्यू, और ये क्या है हमारा साइक्लिक इंटीग्रल। ठीक है, तो ये किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर हो जाएगा, क्योंकि इसको अपन इधर ले आए तो यहाँ पर क्या बचा, जीरो बचा, तो ये किसके बराबर हो जाएगा हमारा, जीरो के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जीरो। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री डबल वन, इसमें पूछा गया है del Q minus del W for ideal gases. तो आइडियल गैसेज के लिए जो del Q minus del W है वो किस पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे देखते हैं हम, तो अगर हम ये पीवी डायग्राम लेते हैं और प्रोसेस अलग अलग लेते हैं, यहाँ वन पॉइंट से सेकंड पॉइंट तक जो प्रोसेस है तीन पाथ लिए गए हैं हमने, ये ए पाथ हो गया, ये बी पाथ हो गया रिटर्न वाला, और ये सी पाथ से रिटर्न कर रहे हैं। तो वन से वन ए टू, तो यहाँ पे ये path one A two B one, इसके लिए ये हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, इस पाथ में जो हीट है डेल क्यू हो जाएगी, del Q one A two, और ये जो वापस आने वाला टू बी वन, इसमें जो हीट है वो ये हो गई हमारी del Q two B one. ऐसे वर्क डन हो गया हमारा del Q del W one A two plus में del W two B one, ठीक है। अगर इसी प्रकार से हम दूसरे पाथ के लिए अपन निकालते हैं, यहाँ पे ये वन ए टू से यहाँ पे पहुँचे वन ए टू और ये टू सी वन, तो इसके लिए भी अपन यहाँ पे देखते हैं ये del Q one A two plus में del Q two C one plus equal to del W one A two plus में del W two C one, ठीक है। यहाँ पे वर्क डन हो गया, यहाँ पे हीट हो गई दोनों के लिए। तो यहाँ पर ये इक्वेशन नंबर वन थी, ये हमारी इक्वेशन नंबर टू हो गई। तो इक्वेशन नंबर वन माइनस टू करते हैं तो क्या हो जाएगा, क्या निकल के आता है हमारा यहाँ पे इस इक्वेशन से ये निकल के आ जाएगा। यहाँ पे del Q two B one minus में del Q two C one equal to del W two B one minus में del W two C one, ठीक है। तो यहाँ पे del W two B one इसके बराबर नहीं है del W two C one के, और यहाँ पे जो हीट है हीट भी दोनों के बराबर नहीं है, ठीक है। अगर हम इसको आगे solve करते हैं तो आगे क्या हो जाएगा, इस डेल डब्ल्यू को इधर लेके आ गए तो ये क्या हो गया del Q two B one minus में del W two B one, और ये हो गया del Q two C one minus में del W two C one. तो यहाँ से दो path B and C are different, दोनों पाथ हमारे क्या हैं डिफरेंट हैं। ये बी वाला पाथ हो गया और ये सी वाला पाथ हो गया, दोनों हमारे पाथ क्या है डिफरेंट है, लेकिन जो क्वांटिटी है del Q minus del W की ये क्या है सेम है दोनों पाथ के लिए, ठीक है। As the end points are same and hence दोनों एंड पॉइंट सेम है, इसलिए जो del Q minus del W क्या है दोनों के लिए सेम है, ठीक है। Hence this must be a change in property and this property is known as energy. इस प्रॉपर्टी को हम क्या कहते हैं एनर्जी कहते हैं। तो यहाँ पे डेल क्यू ये क्या आ गया हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics, ठीक है। यहाँ पे del Q minus del W equal to क्या हो गया डी के बराबर, और डी ई जो है डी ई क्या होता है हमारा इंटरनल एनर्जी, ठीक है। यहाँ पे ये क्या है इंटरनल एनर्जी।
तो ये del Q minus del W किसके बराबर हो गया हमारा, इंटरनल एनर्जी की। तो ये हो गया D U equal to del Q minus del W. तो इंटरनल एनर्जी के बारे में हम जानते हैं internal energy is the function of temperature only, ठीक है। इसलिए ये जो प्रॉपर्टी है हमारी del Q minus del W, ये किस पर डिपेंड करेगी, टेम्परेचर पर, क्योंकि यहाँ किसके बराबर है, ये डेल यू के बराबर है, इंटरनल एनर्जी के बराबर है। तो इंटरनल एनर्जी हमारी टेम्परेचर का फंक्शन होती है केवल, तो इसलिए ये किस पर डिपेंड करेगी, टेम्परेचर पर। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, dependent on temperature only, option number B. Next है internal energy and enthalpy of an ideal gas are function of. तो ये हम जानते हैं internal energy is the function of temperature and enthalpy is also a function of temperature. ये हम पहले वाले लेक्चर्स में डिस्कस कर चुके हैं अच्छे से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, temperature only, option number A. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 313, क्वेश्चन नंबर 313 में पूछा गया है a process a process occurs spontaneously if its entropy. तो अगर कोई प्रोसेस स्पॉन्टेनियसली हो रही है तो उसकी जो एंट्रोपी है, एंट्रोपी क्या होगी, इंक्रीज करेगी हमेशा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है 314, the area under T S diagram represents the. तो area under T S diagram के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पे ये क्या है, टी एस डायग्राम हो गया। टी एस डायग्राम ये इस तरीके से हमारा टी एस डायग्राम बना हुआ है यहाँ। तो यहाँ पे मैं प्रोसेस लेता हूँ, यहाँ पे ये प्रोसेस ले ली वन से टू कोई भी प्रोसेस, ठीक है। इस प्रोसेस में ये एक स्मॉल एरिया ले लिया, तो ये एरिया क्या होगा, डी ए। डी ए जो एरिया है वो किसके बराबर होगा, टी डी एस के, ठीक है। तो यहाँ से जो एरिया है, एरिया किसके बराबर होगा, इंटीग्रेशन ऑफ टी डी एस। तो यहाँ से डी एस इक्वल टू किसके बराबर होगा, डेल क्यू बाई टी, और टी डी एस इक्वल टू किसके बराबर हो गया, डेल क्यू के, ठीक है। तो डेल क्यू इक्वल टू हो गया टी डी एस। तो यहाँ पे जो हीट है, हीट क्या किसके बराबर आ जाएगा, integration of T D S. तो जो हीट, नेट हीट है वो किसके बराबर होता है, नेट वर्क ट्रांसफ़र के, और ये किसके बराबर होता है, area enclosed by T S diagram. तो ये किसके बराबर हो जाएगा, वो नेट हीट ट्रांसफ़र के बराबर होता है, ठीक है। ये हमारा टी एस डायग्राम हो गया वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो हीट है, नेट हीट ट्रांसफ़र किसके बराबर हो गया, हीट सप्लाइड माइनस में हीट रिजेक्टेड। तो area under T S diagram represents the heat transfer for an internally reversible process. तो area under the T S diagram किसको रिप्रेजेंट करता है, हीट ट्रांसफ़र को रिप्रेजेंट करता है फॉर इंटरनली रिवर्सिबल प्रोसेस। अगर कोई प्रोसेस इंटरनली रिवर्सिबल है तो उसके लिए जो टी एस डायग्राम के जो अंदर जो एरिया है वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, हीट को रिप्रेजेंट करेगा। Undergoing by system when projected on the entropy axis, ठीक है। इसी के अंदर दो पॉइंट्स और हैं, वो भी देख लेते हैं हम।
सेकंड पॉइंट ये है, area enclosed by internally reversible cycle on T S diagram represent the net heat interaction during the cycle and it is also equal to the net work interaction. तो ये हम लोग यहाँ पर देख चुके हैं, area under the T S diagram वो किसके बराबर है, नेट वर्क इंटरेक्शन के बराबर भी है यहाँ पे, ठीक है। तो वही यहाँ पे बोला गया है net heat interaction during the cycle and it is also equal to the net work transfer, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, when entropy generation is present in the system then the area under T S diagram has no meaning. अगर एंट्रोपी जनरेशन उसमें प्रेजेंट है तो टी एस डायग्राम का जो एरिया है उसका कोई मीनिंग नहीं रह जाता उसके अंदर, ठीक है। ये किसके लिए है, इंटरनली रिवर्सिबल प्रोसेस है, तभी ये area under the T S diagram किसके बराबर होगा, नेट हीट ट्रांसफ़र के। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, heat transfer for reversible process, option number C. Next question है 315, इसमें पूछा गया है following relationship defines the Gibbs free energy G equal to, ठीक है। तो गिब्स फ्री एनर्जी के बारे में पूछा गया है, तो देखते हैं गिब्स फ्री एनर्जी के बारे में। गिब्स फ्री एनर्जी क्या होती है? Gibbs free energy also called maximum useful work या फिर available work that can be done by the system on the surrounding in a spontaneous process occurring at a constant temperature and pressure. तो अगर कोई स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हो रही है at constant pressure and temperature पर, तो जो मैक्सिमम यूजफुल वर्क है या मैक्सिमम अवेलेबल वर्क है जो हम सिस्टम के द्वारा सराउंडिंग के ऊपर कर सकते हैं, तो उसी को हम क्या कहते हैं, गिब्स फ्री एनर्जी कहते हैं। एक नई टर्म है गिब्स फ्री एनर्जी, ठीक है। ये किसके बराबर होता है, मैक्सिमम यूजफुल वर्क। तो मैक्सिमम यूजफुल वर्क निकाल के देखते हैं। यहाँ पे del Q equal to, del Q equal to किसके बराबर होता है, D U of the system plus में डेल डब्ल्यू। ये फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics से है, del Q equal to D U plus में डेल डब्ल्यू। तो ये सिस्टम के लिए बात कर रहे हैं अपन। तो डेल डब्ल्यू इक्वल टू किसके बराबर हो जाएगा हमारा, ये डेल डब्ल्यू सिस्टम माइनस में डेल डब्ल्यू सराउंडिंग, ठीक है। ये हमारा सिस्टम का जो वर्क है वो किसके बराबर हो गया, सिस्टम का वर्क माइनस में सराउंडिंग का वर्क। तो मैक्सिमम वर्क कब होगा, जब प्रोसेस हमारी रिवर्सिबल है, और रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए जो एंट्रोपी है, चेंज इन एंट्रोपी, वो किसके बराबर होती है, delta S universe equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से delta S universe equal to zero किसके बराबर होता है, डेल्टा एस यूनिवर्स को अपन इस तरीके से भी लिख सकते हैं, del S of the system plus में del S of surrounding equal to zero. तो यहाँ से जीरो इक्वल टू जीरो है तो इसको इधर लेके आ जाएंगे, तो ये किसके बराबर हो गया, del S system equal to minus में डेल, डेल एस सराउंडिंग।
तो हम जानते हैं डेल एस, जो डेल्टा एस है वो किसके बराबर होता है, या इसको डी एस भी लिखते हैं, डी एस इक्वल टू किसके बराबर होता है, डेल क्यू बाई टी। तो वो वैल्यू यहाँ पे पुट करी हमने। तो यहाँ पे सराउंडिंग के लिए अगर अपन निकाल रहे हैं तो सराउंडिंग के लिए डेल एस इक्वल टू क्या हो गया, del Q by T naught surrounding के लिए। इसी प्रकार से यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे तो ये सिस्टम के लिए निकल के आ जाएगी। सिस्टम के लिए क्या हो गया, डेल क्यू माइनस में अपॉन में टी नॉट ऑफ सराउंडिंग। तो यहाँ से डेल क्यू जो है सिस्टम के लिए वो किसके बराबर हो गया, डेल क्यू सराउंडिंग के। तो del S system equal to हो जाएगा यहाँ से del Q by T naught of the system. Del S system, system के लिए अपन एंट्रोपी निकाल रहे हैं तो वो किसके बराबर होगा, del Q by T naught of the system, ठीक है। तो डेल क्यू सिस्टम जो है वो किसके बराबर हो गया, ये टी नॉट डेल्टा एस। यहाँ से अपन टी नॉट को इधर लेके आ जाएंगे तो del Q of the system equal to हो जाएगा T naught delta S of the system. तो यहाँ से अगर वर्क डन निकालना हमारे सिस्टम के लिए, सिस्टम के लिए वर्क डन क्या हो जाएगा, ये जो वैल्यू है डेल क्यू की वो हम कहाँ पुट करेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे। तो यहाँ से जो डेल वर्क है, वर्क डन है, वर्क डन सिस्टम के लिए वो कितना आ गया, ये आ गया T naught delta S system minus में डी यू सिस्टम। तो मैक्सिमम वर्क क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा T naught delta S system minus में D U of the system. तो डेल्टा एस है, इसको S two minus S one लिख सकते हैं और इंटरनल एनर्जी इसको U two minus U one लिख सकते हैं। तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, यू वन माइनस में इसको लिख दिया यू वन माइनस में टी नॉट एस वन और इसको लिख दिया यू टू माइनस में टी नॉट एस टू, ठीक है। और जो मैक्सिमम यूजफुल वर्क है, मैक्सिमम यूजफुल वर्क किसके बराबर होगा, जो मैक्सिमम वर्क है सिस्टम का वो माइनस में ये कांस्टेंट प्रेशर और टेम्परेचर पर है, तो कांस्टेंट प्रेशर पर जो वर्क डन होगा वो क्या होगा, P V two minus V one, ये हो जाएगा। इसको माइनस करेंगे तो ये क्या होगा हमारा मैक्सिमम यूजफुल वर्क, ठीक है। तो यहाँ से क्या निकल के आ गया ये यू वन माइनस में टी नॉट एस वन प्लस में पी नॉट वी वन, ऐसे ही ये यू टू माइनस में टी नॉट एस टू प्लस में B P naught V two. तो यहाँ पे ये five one five two, five one इसको दे दिया नाम और इसको फाइव टू, तो ये मैक्सिमम यूजफुल वर्क आ गया हमारा फाइव वन माइनस में फाइव टू, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है यू वन यू माइनस में टी नॉट एस प्लस में पी नॉट बी, इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, ये यू प्लस में पी बी किसके बराबर होता है, एंथैल्पी के बराबर होता है। तो ये क्या हो गया, एंथैल्पी माइनस में टी एस, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, गिब्स फ्री एनर्जी, ठीक है। Gibbs free energy G equal to होता है एच माइनस में टी एस। अगर हम चेंज लिख रहे हैं डेल्टा जी, तो डेल्टा जी किसके बराबर हो जाएगा, डेल्टा एच माइनस में टी डेल्टा एस। ये क्या है फिर गिब्स फ्री एनर्जी इक्वेशन, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखते हैं। इसका आंसर हो जाएगा G equal to H minus T S, option number B.
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 316। इसमें पूछा गया है following relationship defines the Helmholtz function F. Helmholtz function को कौन सा रिलेशन डिफाइन करता है, हेल्महोल्ट्ज फंक्शन भी देख लेते हैं। तो हेल्महोल्ट्ज फंक्शन के लिए अगर अपन सिस्टम कंसीडर करते हैं, consider a system which is in temperature equilibrium with the surrounding, surrounding के साथ वो टेम्परेचर के साथ इक्विलिब्रियम में है before and after the process. तो जो मैक्सिमम ऑब्टेनेबल वर्क है, मैक्सिमम यूजफुल वर्क है, वो किसके बराबर होगा, ये डब्ल्यू मैक्सिमम इक्वल टू हो जाएगा ई वन माइनस में यू ई टू माइनस में T naught S one minus S two. ठीक है, ई वन ई टू क्या है यहाँ पे टोटल एनर्जी हो गई, तो you one plus में M V one square upon में टू प्लस में एम जी जेड वन, और यहाँ पे ई टू की जगह ये पुट कर दिया you two plus में M V two square upon में टू प्लस में एम जी टू। ठीक है, अगर हम काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी को निगलेक्ट कर देते हैं, ये हो गई हमारी जीरो दोनों में, तो ये यहाँ पे क्या बचेगा हमारा, ओनली इंटरनल एनर्जी बचेगी। तो इंटरनल एनर्जी के टर्म में लिख सकते हैं इसको, डब्ल्यू मैक्सिमम इक्वल टू हो जाएगा you one minus में you to minus में T naught S one minus में एस टू। ठीक है, सिंस इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर हमारा क्या है सेम है, तो T one equal to T two equal to किसके बराबर हो गया, टी नॉट के बराबर हो गया, इसको हमने ले लिया टी। तो यहाँ पे U one minus U two at constant temperature T और माइनस में टी इंटू में S one minus S two at temperature T. ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या है हेल्महोल्ट्ज फंक्शन, इसको अपन इस तरीके से भी लिख सकते हैं you minus T S. ठीक है, यहाँ पे इसको हेल्महोल्ट्ज फंक्शन को किस तरीके से लिखते हैं, हेल्महोल्ट्ज फंक्शन को एफ से डिनोट करते हैं, तो यहाँ पे you minus T S इस तरीके से इसको लिखते हैं। तो ये हो गया हमारा हेल्महोल्ट्ज फंक्शन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा option number D, F equal to U minus T S. अब देखते हैं next question, question number 317। इसमें पूछा गया है if M one M two and M three be molecular weight, molecular weight है of constituents gases and M one M two M three their corresponding mass fraction, then molecular weight M of the mixture is equal to. तो मॉलिकुलर वेट निकालना है हमें मिक्सचर का, तो देख लेते हैं यहाँ पे मॉलिकुलर वेट किस तरीके से निकालना है। हम जानते हैं जो प्रेशर होता है, टोटल प्रेशर, टोटल प्रेशर क्या होता है, ये होता है, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं पार्शियल प्रेशर के समीशन के साथ में, पी ए प्लस में पी बी प्लस में पी सी। ठीक है, ये partial pressure of gas A B और सी, इस तरीके से टोटल प्रेशर पी हो गया हमारा। हम जानते हैं आइडियल गैस के लिए पी वी इक्वल टू क्या होता है, एम आर टी, तो यहाँ से पी ए इक्वल टू किसके बराबर होगा, P A V equal to किसके बराबर होगा, M A R A T, T temperature constant है, और पी बी इंटू में वी बी, यहाँ पे वी बी लगा सकते हैं, और ये किसके बराबर हो जाएगा, M B R B into में टी। ठीक है, ये वैल्यू हम इसमें पुट करेंगे तो यहाँ से ये क्या आ जाएगा, P V equal to P A V, volume constant है तो पी ए वी प्लस में पी बी वी प्लस में डॉट डॉट डॉट, इस तरीके से अपन लिखते जाएंगे। तो पी वी की जगह अपन क्या लिख सकते हैं, एम आर टी, और यहाँ पे ये पी ए वी की जगह क्या लिख सकते हैं, M A R A T, और यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, M B R B into में टी प्लस में डॉट डॉट, इस तरीके से लिख सकते हैं पूरा। तो यहाँ यहाँ पे क्या है, टेम्परेचर हमारा कांस्टेंट है तो टी से टी कैंसिल हो जाएगा सभी में, तो बचेगा क्या है यहाँ पे, ये बचेगा केवल ये M R equal to M A R A equal to M B R B. ठीक है, आर हमारा क्या किसके बराबर होता है, ये आर नॉट अपॉन में एम। आर नॉट क्या है यहाँ पे, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, और आर क्या है यहाँ पे, कैरेक्टरिस्टिक गैस कांस्टेंट। ठीक है, तो यहाँ पे इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, characteristic gas constant R equal to होता है आर नॉट अपॉन में M A, R B equal to हो जाएगा आर नॉट अपॉन में एम बी। ठीक है, तो ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू अपन किसके अंदर पुट करेंगे, यहाँ पे पुट कर देंगे। ये जो आर की वैल्यू है, आर ए आर बी की जो वैल्यू है वो अपन इस इक्वेशन के अंदर पुट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ से क्या निकल के आया, एम इंटू में आर नॉट अपॉन में एम, और ये एम ए इंटू में आर नॉट अपॉन में एम ए, और एम बी इंटू में आर नॉट अपॉन में एम बी। ये क्या है हमारा, ये मास है, स्मॉल एम है, स्मॉल एम ए, और ये कैपिटल एम है जो मॉलिकुलर वेट है। ठीक है, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। अब यहाँ से जो निकलेगा वन अपॉन एम अगर अपन निकालते हैं तो वन अपॉन एम किसके बराबर आ जाएगा, यहाँ पे ये small M A mass of gas A upon में टोटल मास एम इंटू में वन अपॉन एम ए, इसी प्रकार से ये हो जाएगा एम बी अपॉन में एम इंटू में one upon capital M B, ये मास फ्रैक्शन हो गया ऑफ गैस ए, और ये क्या हो गया mass fraction of gas B. ठीक है, तो इसको एम एफ ए लिख सकते हैं अपॉन में एम ए, और ये एम एफ बी अपॉन में एम बी, इस प्रकार से सारी गैसेस का हो जाएगा। तो hence M F A and M F B are the mass fraction of the constituents, ये मास फ्रैक्शन है तो इसको अपन यहाँ पर इस तरीके से लिख सकते हैं, one upon M equal to आ जाएगा ये sigma M F I upon में एम आई। ठीक है, अगर हमें मॉलिकुलर वेट निकालना है तो ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा देखते हैं, इसका आंसर हो जाएगा वन अपॉन एम हो रहा है, वन अपॉन एम, तो यहाँ से क्या होगा ऑप्शन नंबर ई करेक्ट हो जाएगा, one upon M one upon में M capital M one plus में वन एम टू अपॉन में कैपिटल एम टू, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई।
ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 318। इसमें पूछा गया है two gases with their molecular weights 28 and 44 expand at constant pressure through the same temperature range, the ratio of quantity of work done by the two gases. तो यहाँ पर वर्क डन की क्वांटिटी निकालनी है हमें। यहाँ पर पूछा गया है फ्लो वर्क के बारे में। ठीक है, फ्लो वर्क के बारे में हम लोग लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। फ्लो वर्क हमारा किसके बराबर होता है, पीवी के बराबर। तो इसी से यूज करेंगे हम। देखते हैं, हम जानते हैं फ्लो वर्क क्या होता है, पी इंटू वी। तो आइडियल गैस के लिए हम देखते हैं पी वी इक्वल टू क्या होता है, एम आर टी। तो ये इक्वेशन अपन यूज करेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पे ए के लिए और बी के लिए दोनों का के लिए अपन निकाल लेंगे यहाँ पे। तो ये डब्लू वन, यहाँ पे ये नहीं होगा, यहाँ पे ये डब्लू वन हो गया और ये डब्लू टू हो गया। ठीक है, जब W one upon W two करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, एम आर नॉट अपॉन में एम ए इंटू में टी, और ये एम इंटू में आर नॉट अपॉन में एम बी इंटू में टी। तो यहाँ से ये एम से एम कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ आर नॉट से आर नॉट कैंसिल हो जाएगा, टी से टी कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर बचेगा क्या, ये एम बी अपॉन में एम ए। तो ये जो एम बी की वैल्यू है वो कितनी दी गई है, 44, और एम ए की जो वैल्यू है वो 28 दी गई है। तो यहाँ से पर जब अपन कैलकुलेट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, 11 अपॉन में 7। तो रेशियो हमारा क्या आ गया, 11 अपॉन में 7। तो इससे आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर बी, 11 अपॉन में 7। नेक्स्ट क्वेश्चन है 319। इसमें पूछा गया है how much mass of oxygen is required to convert 1 K G of carbon into eleven by three K G of C O two. ठीक है, यहाँ पे 1 के जी कार्बन को हमें कन्वर्ट करना है eleven by three K G of C O two. तो ये कितनी ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी, तो देख लेते हैं। यहाँ पे अपन इस तरीके से लेते हैं, अगर कार्बन प्लस में oxygen equal to C O two. ठीक है, यहाँ पे 1 किलो मोल लिया गया है कार्बन का और ये 1 किलो मोल ऑफ ऑक्सीजन। तो यहाँ पे कितना बन रहा है, 1 kilo mole of C O two. तो यहाँ पे कार्बन की जो मात्रा होती है वो कितनी होती है, 12 होती है। ठीक है, और ऑक्सीजन की जो मॉलिक्यूलर वेट है वो कितना होता है, 32। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, 32 मास है इसका, तो 32 अपॉन में 12, तो ये कितना हो गया, एट बाई थ्री। और यहाँ पे इलेवन बाई थ्री हमें बनाना है, तो ये देखो यहाँ से 44 अपॉन में 12, तो 44 अपॉन में 12 करेंगे तो ये कितना आ रहा है, इलेवन बाई थ्री। तो इसमें जो ऑक्सीजन हमें यूज हो रही है, ऑक्सीजन कितनी यूज हो रही है, एट बाई थ्री। ठीक है, इसी प्रकार से अगर अपन इसमें देखें, दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, ये टू सी प्लस में ओ टू इक्वल टू क्या बनेगा हमारा, carbon monoxide two C O. तो यहाँ पे कार्बन के जो मॉलिकुलर वेट है वो कितना होता है, ट्वेल्व होता है, तो ये टोटल कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर। ठीक है, ये टोटल हो गया हमारा ट्वेंटी फोर। ऑक्सीजन का जो मॉलिकुलर वेट है वो थर्टी टू होता है और ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड इसका जो टोटल वेट हो जाएगा वो फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे ये कितना आ जाएगा, थर्टी टू अपन में ट्वेंटी फोर, और यहाँ पे ये कितना आ जाएगा, फिफ्टी सिक्स अपन में ट्वेंटी फोर। ठीक है, इसको कैलकुलेट करेंगे तो इस तरीके से अपन निकालते हैं। तो यहाँ पे कितना आ रहा है, ऑक्सीजन की जो मात्रा है, ऑक्सीजन की जो क्वांटिटी है वो कितनी आ रही है, एट बाई थ्री। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number D eight by three. अब देखते हैं next question, question number three twenty. इसमें पूछा गया है work done in compressing one kilogram of gas adiabatically from P one V one T one to P two V two T two. Adiabatic condition में जो वर्क डन होता है, वर्क डन के बारे में अपन देख चुके हैं एडियाबैटिक कंडीशन में, वो कितना होता है, P one V one minus P two V two upon में गामा माइनस वन। ठीक है, ये होता है। तो वर्क डन हमारा क्या हो गया, ये हो गया। अगर हम इसको किस तरीके से लिखें, पी वन वी वन की जगह क्या लिखते हैं, M R T one minus में एम आर टी टू। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, मास को अगर अपन यूनिट मास ले लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा, R upon gamma minus one, gamma minus one into में T one minus T two. ठीक है, और R upon gamma minus one किसके बराबर होता है, ये सी बी के बराबर होता है। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं अपन, C B T one minus T two. ठीक है, C B T one minus T two. तो ये जो यहाँ पे ये किसके लिए है, कंप्रेशन की बात कर रहा है, तो कंप्रेशन में वर्क नेगेटिव होता है, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस आ जाएगा। तो यहाँ से जो वैल्यू है, वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, वैल्यू आ जाएगी C B T one minus T two आ रहा था, तो इसकी जगह क्या लिख सकते हैं अपन, C B T two minus में T one, T two minus T one, क्योंकि कंप्रेशन वर्क है तो ये नेगेटिव हो जाता है, ये क्या आ जाएगा, C B T two minus T one. तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number A. So thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।